Hello friends, welcome back. आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं SAKUMA EXPORTS SHARE के ऊपर, जो कि एक पेनी स्टॉक है, और साथ ही साथ बात करेंगे TTKPRESTIGE SHARE के ऊपर। तो सकुमा एक्सपोर्ट में क्यों गिरावट हो रहा है इसके ऊपर डिटेल में बात करेंगे, और TTKPRESTIGE को क्यों बाई करना चाहिए इसके ऊपर डिटेल में बात करेंगे। तो आप लोग जो है वीडियो को ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे कि आपको भी सभी पॉइंट्स अच्छे से क्लियर हो जाए। तो चलिए अब एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं। सकुमा एक्सपोर्ट के शेयर में अगर देखेंगे, फ्राइडे के सेशन में स्टॉक एक परसेंट नीचे क्लोज हुआ। इनिशियली गैप डाउन ओपन हुआ, एक अच्छा गिरावट, वापस से रिकवरी किया, बट ऊपर के लेवल से एक जोरदार सेलिंग प्रेशर देखने को मिला। लास्ट वन मंथ की अगर बात करेंगे तो स्टॉक सवा सत्रह परसेंट टूट चुका है ऊपर के लेवल से। तो फिर हम लोगों को इस स्टॉक में क्या करना चाहिए, आखिर ये गिरावट क्यों हो रहा है, इसके ऊपर चलिए डिटेल में बात करते हैं। चूंकि पेनी स्टॉक है, काफी लोगों के पास पोर्टफोलियो में है। इससे पहले स्टॉक जो है आपको नीचे के लेवल से एक अच्छा, अ, इस स्टॉक में रिटर्न भी देखने को मिला। अभी भी स्टॉक जो है इकतालीस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न के साथ ट्रेड कर रहा है। तो सभी पॉइंट्स के ऊपर डिटेल में बात करते हैं। लेकिन अगर अभी तक आप लोगों ने TELEGRAM GROUP को ज्वाइन नहीं किया है तो TELEGRAM GROUP को ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पे आपको डेली निफ्टी, बैंक निफ्टी का लेवल, इसके साथ ही जिस किसी भी चार्ट में एक अच्छा ब्रेकआउट आता है, जिस किसी भी चार्ट में एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट का चार्ट सेटअप है या फिर कोई अच्छा पैटर्न बन रहा है, सभी चार्ट्स को हम लोग रेगुलर बेसिस पे शेयर करने की कोशिश करते हैं, जिससे कि आपका मैक्सिमम बेनिफिट हो सके। इसके साथ ही अगर सपोज आप जॉब करते हैं, आप बिजनेस करते हैं या कोई और काम करते हैं और आपके पास समय नहीं है मार्केट को एनालाइज करने का, सही से स्टॉक सेलेक्ट करने का, क्योंकि ये एक पूरा लेंदी प्रोसेस होता है। आप पाँच मिनट में, एक मिनट में, दो मिनट में इसको एनालाइज नहीं कर सकते, इसके लिए आपको अलग से टाइम देना पड़ेगा। तो अगर आपके पास समय नहीं है फिर भी आप अर्न करना चाहते हैं तो आप हमारे प्रीमियम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। प्रीमियम ग्रुप का सारा डिटेल आपको TELEGRAM GROUP के पिंड मैसेज में मिल जाएगा। आपको स्विंग TRADING के लिए कॉल्स मिलेगा, एंट्री से एग्जिट तक आपको गाइड किया जाएगा, इंक्लूडिंग आपका पोजीशन साइजिंग, आपका रिस्क मैनेजमेंट, कौन से स्टॉक को लेना है, कौन से लेवल पे लेना है, क्या स्टॉप लॉस के साथ लेना है, किस टारगेट के लिए लेना है, एवरीथिंग आपको डिटेल में बताया जाएगा, पॉइंट टू पॉइंट आपको अपडेट किया जाएगा, जिससे कि आपको यहाँ पे कुछ कोई भी एफर्ट डालने की जरूरत नहीं है, बस आपको इंस्ट्रक्शन को फॉलो करना है और पैसा कमाना है। तो अगर आप चाहते हैं ज्वाइन करना तो आप जो है TELEGRAM GROUP पे जाके चेकआउट कर सकते हैं। अगर कोई डाउट हो तो व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, आप उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। TELEGRAM GROUP का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए बात करते हैं SAKUMA EXPORTS के शेयर के ऊपर। सबसे पहले बात करते हैं जी स्टॉक में गिरावट क्यों हो रहा है। यहाँ पे अगर देखेंगे प्रीवियस से कई ट्रेडिंग सेशन से स्टॉक में गिरावट हो रहा है, तो आखिर स्टॉक में गिरावट क्यों हो रहा है और किस लेवल तक स्टॉक हो सकता है। तो सबसे पहला अगर यहाँ पे देखेंगे तो जून क्वार्टर का शेयर होल्डिंग जो पैटर्न आया है ये आपको निगेटिव है। क्यों निगेटिव है? यहाँ पे प्रमोटर ने 15% से अपने स्टेक को रिड्यूस किया है। प्रमोटर ने 15% से स्टेक को रिड्यूस किया है। एफआई ने 0.4% से जरूर अपने स्टेक को इंक्रीज किया है। यहाँ पे रेस्ट अगर बात करेंगे पब्लिक ने बाई किया है। पब्लिक में भी अगर यहाँ पे जो 15% से स्टेक रिड्यूस हुआ है, यहाँ पे अगर देखेंगे तो तकरीबन जो है आपको एट परसेंट, नाइन परसेंट के आसपास जो है एच एन आई ने बाई किया है। रेस्ट आपको यहाँ पे रिटेल पब्लिक के पास किया है। तो प्रमोटर बेच रहा है, एफ आई आई नहीं बाई कर रहा है, डी आई नहीं बाई कर रहा है, कोई बड़ा एच एन आई सारा स्टेक नहीं बाई कर रहा है, तो ये एक निगेटिव इंपैक्ट जाता है। क्योंकि अगर प्रमोटर ही बेचना चाहते हैं, अगर कंपनी वाकई में परफॉर्म कर रहा है, अच्छा कर रहा है, फिर भी प्रमोटर निकलना चाहते हैं, तो ये एक आपको निगेटिव इंपैक्ट जाता है। और अगर यहाँ पे एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट को देखेंगे तो कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन यहाँ पे इम्प्रूव नहीं हो रहा है। ये आपको एक और जो है निगेटिव न्यूज़ है जिसकी वजह से जो है कंपनी के स्टॉक प्राइस में हम लोगों को गिरावट देखने को मिल रहा है। अब अगर हम लोग चार्ट पैटर्न को देखेंगे, मंथली कैंडल के ऊपर अगर हम लोग इसको एनालाइज करते हैं तो स्टॉक में क्या हो रहा है। स्टॉक में एक अच्छा ब्रेकआउट आया था ट्वेंटी रुपीज़ के लेवल पे। स्टॉक ने इस लेवल पे ब्रेकआउट दिया और ब्रेकआउट देने के बाद अगर देखेंगे स्टॉक ने thirty nine rupees twenty nine पैसे का हाई लगाया, यानी कि मोर देन 95% का स्टॉक ने एक अच्छा रिटर्न दिया। अब स्टॉक जो है वापस से इस लेवल से रेसिस्टेंस फेस कर रहा है क्योंकि ये एक मल्टी ईयर रेसिस्टेंस है। तो 2019 में स्टॉक ने यहाँ पे हाई लगाया था और ये हाई था फोर्टी टू रुपीज ट्वेंटी पैसे का। उसके बाद स्टॉक में गिरावट हुआ, स्टॉक जो है वापस से इस लेवल को टच करने के लिए कोशिश किया 2024 के जून मंथ में।
अब अगर यहाँ पे देखेंगे तो एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न का यहाँ पे फॉर्मेशन जरूर हुआ है, बट स्टॉक में जो है एक करेक्शन देखने को मिल रहा है, तो यानी कि स्टॉक जो है एक कप एंड हैंडल पैटर्न के फॉर्मेशन के लिए जा सकता है। तो अभी के लिए फ्रेश बाइंग यहाँ पे आपको अवॉइड करना चाहिए, फ्रेश बाइंग आपको नहीं करना चाहिए। बहुत से लोगों को यहाँ पे जब इससे पहले हम लोगों ने एनालिसिस किया था, हम लोगों का टारगेट था 40 का, थर्टी नाइन रुपीज़ थर्टी पैसे का स्टॉक ने हाई लगाया, तो डेफिनेटली कुछ लोगों ने यहाँ पे प्रॉफिट बुक किया होगा और करना भी चाहिए अगर आपको मार्केट प्रॉफिट दे रहा है तो। लेकिन अगर कुछ पॉजिटिव पॉइंट के ऊपर बात करेंगे तो कंपनी जो है लगातार नेट प्रॉफिटेबल है। ये आपको एक अच्छा इंपॉर्टेंट बात है जो कंपनी लगातार नेट प्रॉफिटेबल है। यहाँ पे अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन कंपनी का इम्प्रूव हो जाए तो फिर इस स्टॉक में जो है एक अच्छा तेजी हम लोगों को देखने को मिल सकता है। तो चलिए अब बात करते हैं दूसरे स्टॉक के ऊपर। दूसरा स्टॉक है TTKPRESTIGE। TTKPRESTIGE को क्यों बाई करना चाहिए? यहाँ पे एक अच्छा हम लोगों को चार्ट पैटर्न का फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है। सबसे पहले अगर देखेंगे तो स्टॉक जो है six fifty six, six fifty seven hundred इस जोन से स्टॉक जो है यहाँ पे आपको बाउंस किया है। ये एक सपोर्ट का जोन है। स्टॉक ने 2021 में यहाँ पे सपोर्ट लिया, 2023 में स्टॉक ने यहाँ पे सपोर्ट लिया, वापस से स्टॉक जो है यहाँ पे एक अच्छा समय स्पेंड किया और स्टॉक ने यहाँ पे भी सपोर्ट लिया। ऊपर की साइड से अगर देखेंगे तो यहाँ पे जो है एक ट्रेंड लाइन और ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हम लोगों को देखने को मिल चुका है, यानी कि स्टॉक ने यहाँ पे ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दिया और ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट के साथ साथ स्टॉक जो है अपने सपोर्ट जोन से बाउंस कर रहा है। यहाँ पे एक और जो हॉरिजॉन्टल रेसिस्टेंस था 825 के लेवल पे, स्टॉक ने इस रेंज को भी ब्रेकआउट कर दिया है और स्टॉक जो है यहाँ पे प्रीवियस टू वीक से ऑल्दो मार्केट में गिरावट आया है बट स्टॉक 900 के लेवल पे यहाँ पे एक अच्छे रेंज में ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे तकरीबन टू वीक से जो है स्टॉक एक रेंज में ट्रेड कर रहा है, तो इस स्टॉक में एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। जब स्टॉक 900 के लेवल के ऊपर निकलना स्टार्ट करेगा तो फिर इस स्टॉक को हम लोग बाई कर सकते हैं ऊपर की साइड में 1050 और फिर उसके ऊपर जो है 1200 के लेवल के लिए इस स्टॉक को हम लोग बाई कर सकते हैं। तो अगर आपके पास ऑलरेडी स्टॉक है तो आप यहाँ पे होल्ड करके रख सकते हैं। अगर आप लंबे समय के लिए प्ले करना चाहते हैं तो यहाँ पे थोड़ा सा एसआईपी मोड में आप लेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि स्टॉक में एक रैली हुआ है, यहाँ पे थोड़ा सा रिट्रेसमेंट हो सकता है और उसके बाद जो है स्टॉक में वापस से तेजी देखने को मिलेगा। तो 900 के लेवल के ऊपर 1050 और 1200 के टारगेट के लिए हम लोग इस स्टॉक को ले सकते हैं। आई होप आप लोगों को सभी पॉइंट जो अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर।